जैकाराश शेरवालिदा बोल साचे दर्बार की जै दोस्तों नवरात्री के पावन दिन आ गए हैं वो दिन आ गए हैं जब मादुर्गा आपके घरों में आएंगी और उनके चर्णों से हमारा तन, मन और जीवन सफल हो जाएगा माता तेरे चर्णों की रज मिल जाए मेरा ये जीवन सफल हो जाए माता तेरी हम पे नजर हो जाए माता तेरी हम पे नजर हो जाए माता तेरी हम पे नजर हो जाए मेरा ये जीवन सफल हो जाए मेरा ये जीवन सफल हो जाए नवरात्री के नौ दिनों में माता के नौ स्वरूपों की उजा होती है और हर स्वरूपों का महत्व अलग-अलग होता है माता रानी का पहला स्वरूप है मा शैल पुत्री शैल का अर्थ है शिखर दुर्गा को शैल पुत्री क्यों कहा जाता है यह बहुत दिल्चस्प बात है जब उर्जा अपने शिखर पर होती है केवल तभी आप शुद चेतना या देवी रूप को देख पहचान और समझ सकते हैं उससे पहले आप नहीं समझ सकते हैं क्योंकि इसकी उत्पति शिखर से होती है किसी भी अनुभव के शिखर से जब किसी अनुभव का अस्तित्व आपको सत्पतिशत घेर लेता है तब ही दुर्गा की उत्पति होती है नवरात्री के नौ पावन दिनों में प्रतेक दिन के अनुसार माता के सभी सरूपों के बारे में हम आपको बताएंगे इसी आशा में की आपके घरों में आपके दिलों में सदे माता की छाया समेत उनका आशिस बना रहे इसी के साथ कल फिर होगी मुलाकात तब तक लगाईए जैकारा शेरा वालिदा बोल साचे दर्बार की जै